भाजपा के वरिष्ठ नेता देवी सिंह भाटी ने कहा है कि मुख्य सचिव के कमरे के आगे जनप्रतिनिधि विधायक लाइन लगाकर खड़े रहते हैं, ये सब ठीक नहीं है। जनप्रतिनिधियों की अफसर नहीं सुनते हैं। साथ ही देवी सिंह भाटी ने लोकसभा चुनाव में पार्टी के खराब प्रदर्शन के लिए राजेंद्र सिंह राठौड़ और संगठन की कार्यप्रणाली को दोषी ठहराया। मंगलवार यानी 18 जून को भाजपा नेता देवी सिंह भाटी ने राजेंद्र राठौड़ पर हमला बोला। राजेंद्र राठौड़ पर गंभीर आरोप लगाए। देवी सिंह भाटी ने कहा कि राजेंद्र राठौड़ ने एक दूसरे की काट करने की राजनीति की है, इसी वजह से माहौल बिगड़ा, टिकट भी ठीक प्रकार से नहीं बटे। सबसे घातक चुरू से सांसद राहुल कस्वां का टिकट काटना रहा है। उन्होंने कहा कि भाजपा के प्रति जाटों की नाराजगी से नुकसान हुआ है। भाजपा के वरिष्ठ नेताओं की कमी की वजह से बाड़मेर से निर्दलीय विधायक खड़ा हो गया। देवी सिंह भाटी ने कहा है कि बीकानेर संभाग की तीन में से दो सीट यानी कि श्रीगंगानगर और चुरू हारने के बाद मुद्दे पर कहा कि टिकट वितरण सही नहीं हुआ, टिकट सही दिया जाता तो हम तीनों सीट जीत जाते। उन्होंने कहा कि किसी न किसी के दबाव में टिकटों को बदला गया, इसी वजह से पार्टी को 11 सीटों पर हार का सामना करना पड़ा। भाजपा के देवी सिंह भाटी के बयान से भाजपा में सियासी हलचल मच गई है। लोकसभा चुनाव में राजस्थान में बीजेपी को 11 सीटों पर हार मिली है और इसको लेकर पार्टी स्तर पर मंथन किया जा रहा है। राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि आखिर देवी सिंह भाटी को ऐसी क्या जल्दी हुई जो उन्होंने भाजपा की हार को लेकर अपना विश्लेषण कर अपनी ही पार्टी और सरकार को घेर लिया।